नमस्कार, Capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। लंबे चौड़े गैप के बाद rahul gandhi दिल्ली पधार चुके हैं। कल कर्नाटक, फिर विपक्षी एकता की बैठक में शामिल होने मुंबई और उसके बाद फिर 2 सितंबर को छत्तीसगढ़ की यात्रा पर होंगे। पर दिल्ली में महामंथन जारी है क्योंकि विपक्षी गठबंधन इंडिया के कन्वेनर को लेकर बवाल है। बताया तो जा रहा है कि nitish kumar काफी नाराज है और केजरीवाल चल रहे हैं अपनी अलग चाल है। बड़ी अपडेट ये सामने आ रही है कि कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge को गठबंधन का संयोजक बनाया जा सकता है। इसके अलावा दूसरे प्रमुख दलों के 11 नेताओं को सह संयोजक की जिम्मेदारी मिल सकती है। पर बैठक के पहले किस तरह से कांग्रेस पार्टी विपक्ष में घमासान मचा है, rahul gandhi को लेकर भी सवाल है। आज इसी पे चर्चा करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि आखिर क्यों sanjay raut ने कहा कि rahul gandhi के दावे सही है कि चीन ने लद्दाख में पैंगोंग घाटी में प्रवेश किया है। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
मुंबई में बैठक होनी है, पर संयोजक को लेकर इतना घमासान क्यों मचा है?
क्योंकि सारे लोग पीएम का चेहरा बनना चाहते हैं और जो भी नेता कन्वेनर होगा उसके ऊपर पूरे विपक्षी गठबंधन और विपक्षी गठबंधन को सहयोग देने वाले, सपोर्ट करने वाले लोगों की नज़र होगी। क्योंकि अभी विपक्षी गठबंधन जो बनी है वो गठबंधन के तरफ से पीएम का कोई उम्मीदवार नहीं होगा, लेकिन जैसे किसी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष को पीएम का दावेदार माना जाता है या फिर अगर कोई रीजनल पार्टी है तो ये मान कर चलते हैं कि उस पार्टी के जो अध्यक्ष है वही सीएम का चेहरा होंगे। तो उसी तरीके से ये जो विपक्षी पार्टियों का गठबंधन बना है उस गठबंधन में जो कन्वेनर होगा उसको मानकर चला जाएगा कि यही एक बड़े दावेदार है। हर मंच पर वो दिखाई पड़ेंगे, वो कोऑर्डिनेट करेंगे सबको, यहां तक कि बैठकों में वही होंगे जो कि तय करेंगे सीट शेयरिंग का फार्मूला, वही तय करेंगे कि किसे कितनी भूमिका मिलनी चाहिए। इसीलिए कन्वेनर को लेकर हंगामा चल रहा है और सब चाहते हैं कि हमें ही कन्वेनर बना दिया जाए। लेकिन कांग्रेस के साथ अलग समस्या है। कांग्रेस ये मानकर चल रही है कि अगर कन्वेनर किसी दूसरे पार्टी के नेता को दे दिया जाएगा तो उसमें कांग्रेस की अहमियत कम हो जाएगी। जैसे एक तो समस्या यह है कि रीजनल पार्टी में किसको कहा जाए कि वो ज्यादा मजबूत है, ये बड़ी मुश्किल सवाल है। क्योंकि अगर ममता बनर्जी को देखते हैं तो वहां पर जो लोकसभा की सीटें हैं, बयालीस सीटें अगर लोकसभा की पश्चिम बंगाल में है तो उसके बाहर ममता बनर्जी की कोई औकात नहीं है, लेकिन बयालीस सीटें हैं, ये बड़ी बात है केजरीवाल को डिफीट करने के लिए।
अगर arvind kejriwal कहता है कि हम कन्वेनर बनेंगे, तो अगर दिल्ली और पंजाब दोनों जगह के लोकसभा सीटें को देखें तो 20 सीटें लोकसभा की है और उसमें arvind kejriwal के पास अभी केवल लोकसभा में एक सीट पर जीत मिली है, वो भी बाई इलेक्शन में। जालंधर में जो उपचुनाव हुए थे उसमें Congress के जो एक सांसद rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा के समय हार्ट अटैक से जिनकी मौत हो गई थी, उसके बाद वहां उपचुनाव हुआ और arvind kejriwal को पहली बार जीत मिली। उससे पहले तो भगवंत मान थे, सिंगूर के सांसद थे, विधायक बने, मुख्यमंत्री बने और जब उपचुनाव हुआ तो संगूर की सीट भी केजरीवाल से चली गई। मतलब 20 सीटों पर दावेदारी arvind kejriwal की हो सकती है, लेकिन उस 20 सीटों में भी दिल्ली की 7 सीटें हैं, उस पर arvind kejriwal ने कभी उपस्थिति ही दर्ज नहीं की। तो ऐसे में ममता बनर्जी ये दावा कर सकती हैं कि केजरीवाल क्यों, हम क्यों नहीं, हमारे पास तो 42 में से 30 सीटों के आसपास रहा है। तो दूसरी तरफ nitish kumar हैं, nitish kumar अकेले कुछ नहीं है, लेकिन बिहार में जो 40 लोकसभा की सीटें हैं और उसमें भी लालू यादव को उनका समर्थन मिला हुआ है। लालू यादव जो कि चाहते हैं कि नीतीश किसी भी तरीके से केंद्र की राजनीति में चले जाएं, उनके बेटे को बिहार की गद्दी दे दे, तो इसीलिए लालू यादव भी नीतीश को सपोर्ट कर रहे हैं। अगर आरजेडी और जदयू दोनों मिल जाती है तो इसका मतलब है कि दावेदारी उनके पास भी चला जाएगा। तीसरे तरफ अगर इन पार्टियों के अलावा देखें कि साउथ इंडिया के पॉलिटिक्स में Congress की बड़ी भूमिका रही है, लेकिन शरद पवार तो कि इतने कंफ्यूज हो गए हैं, वो कभी भी इसकी दावेदारी करेंगे ही नहीं, क्योंकि उनको लगता है कि अभी मौका है कभी भी एनडीए में शिफ्ट करने का, तो हम इतने बड़े अहम पद पर क्यों जाएं और दावा क्यों करें, जबकि हम कभी भी इस गठबंधन से ही बाहर हो सकते हैं अगर हमारे पार्टी के लोगों ने कहा और एक सहमति बन गई तो। तो इसलिए Congress का मानना है कि ये आपस में जो ये लोग बातचीत कर रहे हैं उसमें कहीं हो सकता है कि साउथ इंडियन कोई भी रीजनल पार्टी के लीडर को कन्वेनर बना दिया जाए, लेकिन नॉर्थ इंडियन पार्टियां हैं जो उसके लिए नाराज हो जाएगी। अगर एम के स्टालिन को जिम्मेदारी दी जाती है तो फिर केजरीवाल, ममता बनर्जी या nitish kumar, लालू यादव ये सारे नाराज होंगे। तो ये जो कहा जाता है कि, कि जिस तरीके की ये जो राजनीति चल रही है उसमें Congress को एक मौका मिलने वाला है कि आपस में जब ये लड़ रहे हैं तो सहमति इस बात की बने कि हम एक ऐसे कन्वेनर नियुक्त करें जो कि हमारे अभी राजनीतिक एजेंडे के अनुसार हो। और यही आधार पर Congress ने इस बार Mallikarjun Kharge को Congress का अध्यक्ष बनाया, ताकि ऐसा लगे कि Congress दलितों के साथ अच्छा तरीके से एक नया तरीका अपना रही है जिससे कि दलित वोट उनके पास आ जाए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने उससे पहले एक नए तरीके की राजनीति की और प्रेसिडेंट के पोस्ट पर पहली बार किसी दलित आदिवासी महिला को, आदिवासी महिला को राष्ट्रपति बना दिया। अब इनके पास ये आधार नहीं रहा कि आदिवासियों की राजनीति, एसटी की राजनीति कैसे करें, तो दलितों की राजनीति करने के लिए Mallikarjun Kharge को Congress का अध्यक्ष बना दिया। अब ये दाव Congress को चलना है। वो छोटी-छोटी जो पार्टियां हैं, जो इन चार पांच बड़े नेताओं के अलावा 26 पार्टियां हैं अगर इंडिया के गठबंधन में, तो उसमें से चार पांच पार्टियां रीजनल पार्टियां हैं जो बड़ी पार्टियां हैं, और तो जो पार्टियां हैं वो इसमें इंटरेस्टेड नहीं है, या तो छोटी-छोटी पार्टियां हैं वो Congress का साथ दे सकती है। तो सबकी सहमति से ये कोशिश की जाए कि Mallikarjun Kharge को आगे बढ़ाया जाए और एक अंदर से वाइब्रेशन पैदा किया जाए Congress में और मीडिया में ये खबर फैलाया जाए कि अगर इस गठबंधन की जीत मिलती है तो पहली बार फिर से Congress एक इतिहास बनाएगी, एक दलित प्रधानमंत्री बनाएगी। तो इसीलिए कोशिश ये की जा रही है कि Mallikarjun Kharge को आगे बढ़ाया जाए।
लेकिन संयोजक को लेकर nitish kumar ने भी सपने देखे थे, हालांकि बाद में उन्होंने मना कर दिया, लेकिन हर कोई चाहता है कि उसे कुछ ना कुछ पद मिले, तो क्या इसको लेकर आपसी लड़ाई नहीं होगी?
बिल्कुल होगी। और कोऑर्डिनेटर की पोस्ट, कोऑर्डिनेटर का जो पोस्ट बनाया गया है कन्वेनर के साथ, कि कोऑर्डिनेशन कमेटी होगी, इन कमेटियों में ये लोगों को एडजस्ट किया जाएगा। लेकिन साफ बात है कि जब इन लोगों को लगेगा कि Congress से चुनाव में फायदा होने वाला नहीं है, विपक्षी पार्टियों के गठबंधन में हमारा चेहरा हाईलाइट नहीं किया जाएगा, तो फिर हम इसके साथ रहें कैसे? क्योंकि पहले जयंत चौधरी जैसे नेताओं ने भी कहा कि जब हमें खाना ही खाना है तो सेवई तस्मई बनाकर खाया जाए, सादा चावल क्यों खाया जाए? जहां पर फायदा ज्यादा होगा वहां पर जाएंगे। शरद पवार पहले ही कंफ्यूजन पैदा करके रखे हुए हैं। दूसरी तरफ nitish kumar बीच-बीच में ऐसी कुछ बातें बोल देते हैं और पार्टी के नेताओं से कुछ और बुलवा देते हैं। जैसे पिछले दिनों nitish kumar के बारे में भी कहा गया कि पीएम पद के उम्मीदवार nitish kumar भी हैं। लालू यादव ने भी बात कर दी, उसके बाद arvind kejriwal के कुछ नेता कह देते हैं, ममता बनर्जी का अपना कैंपेन चल रहा है पश्चिम बंगाल में। तो ये लोग जिस तरीके से ये चाह रहे हैं कि हम ही चेहरा बने, उसमें तो झगड़ा होना लगभग तय है। और अभी जो सबसे मेन मुद्दा है, यानी कि सीट शेयरिंग का फार्मूला, सीट शेयरिंग ही सब कुछ होगा। ऐसे आप मंच पर एक हो जाएं कोई फायदा होने वाला नहीं है जब तक कि सीटों का बंटवारा सही से न हो। और उस मुद्दे पर तो पूरा का पूरा विपक्ष ही टूटने वाला है।
हालांकि सर rahul gandhi लद्दाख, उसके बाद ऊटी, हर जगह से घूम घाम के श्रीनगर होते हुए वो दिल्ली तो आ गए हैं, लेकिन rahul gandhi जब चीन पहुंचे थे, पैंगोंग लेक पहुंचे थे, तो उन्होंने चीन को लेकर एक विवादित बयान दे दिया था। अब उस बयान का sanjay raut समर्थन क्यों कर रहे हैं?
क्योंकि sanjay raut क्या पूरे विपक्ष को ये ट्रेनिंग दी जा रही है कि rahul gandhi जिस एजेंडे पे चल रहे हैं आप लोग सपोर्ट कीजिए। चीन के साथ जो भारत का संबंध है ये सबको पता है। और sanjay raut जो बोल रहे हैं कि ब्रिक्स के सम्मेलन में गए और बधाई दी शी जिनपिंग को प्रधानमंत्री मोदी ने, ये सरासर गलत बातें हैं। जबकि चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग बार-बार ये बात कर रहे थे, चीन के तरफ से ये ऑफर दिया गया था कि एक बायलैटरल मीटिंग हो, द्विपक्षीय बैठक हो भारत और चीन के बीच, लेकिन पीएम मोदी ने तुरंत मना कर दिया। चलते हुए दोनों के बीच कुछ बातें हुई कि हम कैसे एलएसी पर शांति ला सकते हैं, ये जो कमांडर स्तर की वार्ता हो रही है उसको और तेजी उसमें कैसे ला सकते हैं, और इस बात की चर्चा तो होती ही रहनी चाहिए। लेकिन सवाल यह है कि अभी समय कौन सा है। अभी समय है g20 से पहले का। अभी चीन के राष्ट्रपति भी यहाँ आ रहे हैं, अमेरिका के राष्ट्रपति भी आ रहे हैं, तो ऐसे में ये सवाल उठा के और चीन ने किस आधार पर अपने नक्शे में फिर से वही गलती की जो पहले करती रही
लेकिन इसको लेकर विपक्ष तो पीएम मोदी को ही घेर रहा है, क्योंकि विपक्ष का कहना है कि पीएम मोदी जब वापस विदेश से इंडिया आ जाते हैं तभी चीन की तरफ से क्यों मैप को शेयर किया जाता है।
ये तो सवाल है कि आखिर आखिरकार जब पीएम मोदी वहां से आते हैं तो ही क्यों किया जाता है, क्योंकि ये जो सवाल है वो पीएम मोदी को बदनाम करने के लिए है। क्योंकि इसमें तो साफ तौर पर दिखेगा कि ये सवाल जैसे ही उठेगा आप ये बात कहेंगे कि पीएम मोदी वहां से क्या बात करके आए कि चीन ने दूसरे दिन एक नक्शा जारी किया जिसमें अरुणाचल प्रदेश के कुछ क्षेत्रों को अपना हिस्सा बताया। तो ये तो अगर पीएम मोदी अपनी बदनामी के लिए कुछ समझौता करके नहीं आ सकते, ये समझौता तो विपक्ष की ही होगी और उसकी होगी जिसका चीन के राष्ट्रपति के साथ, चीन के साथ बेहतर संबंध है। और ये संबंध तो Congress का रहा है, सोनिया गांधी rahul gandhi का रहा है, जो इस बीच लद्दाख से चलते हुए कश्मीर तक आए। इन दोनों ने जिस तरीके से सेटिंग की है चीन के साथ कि g20 के बैठक होने वाला है, उससे पहले ये नक्शा जारी करो। ऐसा कैसे हो गया कि ब्रिक्स के समिट में दोनों नेता साथ में आए, फिर यहां आए, फिर g20 की बैठक होने वाली है। नक्शा तो बाद में भी आ सकता था, लेकिन इस बीच आने का मतलब है कि दबाव बनाया गया। ये जो कोऑर्डिनेशन चल रहा था चीन और Congress के बीच, ये राहुल और सोनिया के बीच, कि किसी तरीके से इस माहौल का फायदा उठाओ और पूरे दुनिया के नेता यहाँ आने वाले हैं ताकतवर देशों के।
तो क्या तभी कांग्रेस पार्टी की तरफ से राहुल गांधी का जो ये दौरा इतना लंबा चौड़ा रहा, इतने दिन लद्दाख में रहे, उसके बाद श्रीनगर आए, उसके बाद आज अचानक से दिल्ली आ गए, उसकी डिटेल्स नहीं दी गई?
बिल्कुल डिटेल्स नहीं दी जाएगी, क्योंकि ये सीक्रेट प्लान ही होता है, ये गुपचुप प्लान होता है कि किससे मिलें, कैसे मिलें और मिलने के बाद ये इंफॉर्मेशन कैसे आगे बढ़ाएं, फॉरवर्ड करना है इंफॉर्मेशन, तो ये सीक्रेट मीटिंग होनी चाहिए। और उस सीक्रेट मीटिंग का ही नतीजा है कि अचानक से चीन ने ऐसा कर दिया। जैसे कि अभी अगर जो सवाल उठाए जा रहे हैं सरकार पर कि चीन ने नक्शे में अगर भारत के अरुणाचल प्रदेश को अपना हिस्सा बना दिया तो चीन के ऊपर सर्जिकल स्ट्राइक करना चाहिए। ऐसे चीन के ऊपर सर्जिकल स्ट्राइक हो चुका है। अरुणाचल प्रदेश का मुद्दा भी देखिए तो ये वही सरकार थी मनमोहन सिंह की, जब चीन ने एक एक मंत्री नेता के वहां अरुणाचल प्रदेश के दौरे पर सवाल उठाना शुरू किया था और मनमोहन सिंह खुद डरते थे अरुणाचल प्रदेश जाने के लिए कि कभी 10 सालों में एक बार प्रधानमंत्री का वहां दौरा हो जाए, क्योंकि चीन विवाद खड़ा कर देगा। लेकिन आज मोदी सरकार ने अरुणाचल प्रदेश के नेता को मंत्री बना रखा है, वो मंत्री जो अरुणाचल प्रदेश में ही रहते हैं, कैसे तुम विवाद करोगे? अभी केंद्रीय गृह मंत्री हर तीसरे महीने एक बार अरुणाचल के दौरे पर जाते हैं, चीन को धमकी देकर आते हैं। अभी जो चीन ने कोशिश की थी अरुणाचल प्रदेश में आगे बढ़ने की, उसको भारतीय सेना ने मार मार के पीट के भगा दिया। तो ये सारी कवायद सरकार के माध्यम से है। और दूसरे तरफ जो राहुल सोनिया का पूरा गैंग है, ये कोशिश करता है कि किसी भी तरीके से विवाद पैदा हो और दुनिया भर के नेता जब यहां पर हों और ये विवाद सामने आएगा तो भारत जो अभी दुनिया भर के नेताओं का एक जंक्शन बना है और इसकी पूरे दुनिया में चर्चा है, पहली बार मेजबानी मिली है, तो ऐसे में जो भारत चारों तरफ से एक सराहना का केंद्र बनने वाला है, उसकी बदनामी होनी चाहिए कि चीन के साथ भारत का कैसा संबंध है कि चीनी राष्ट्रपति वहां पर मौजूद हैं और चीन ने ऐसा कर दिया। लेकिन अभी इस समस्या का समाधान होगा। आप नक्शे में किसी और को दिखा दें, अगर भारत सरकार नक्शा बनाए और वसुधैव कुटुंबकम के नाम पर पूरे पृथ्वी को ही कह दे कि नहीं ये हमारा भारतवर्ष ही रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि सारे दुनिया के सेना भारत के ऊपर आक्रमण कर दे। नक्शे का जवाब नक्शे से हो सकता है, बातचीत का जवाब बातचीत से हो सकता है, बयानों का जवाब बयान से होता है और हथियार का जवाब हथियार से होता है। ये अभी की सरकार पूरी तरह से जानती है और ऐसा कर भी रही है।
बिल्कुल, और भारत सरकार पूरी तरह से तैयार है जवाब देने के लिए भी।
बिल्कुल, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए। तो संजय राउत ने कहा कि राहुल गांधी के दावे सही है कि चीन ने लद्दाख में पैंगोंग घाटी में प्रवेश किया है। तो वहीं दूसरी तरफ मुंबई में 31 अगस्त और 1 सितंबर को होने वाली मीटिंग में कई बड़े बड़े ऐलान भी किए जा सकते हैं। राहुल गांधी मां सोनिया गांधी के साथ मुंबई पहुंचेंगे, पर बैठक से पहले संयोजक को लेकर तकरार है।
बिहार के सीएम nitish kumar ने इंडिया का संयोजक बनने से इनकार कर दिया और अब बताया जा रहा है कि Mallikarjun Kharge को इंडिया का संयोजक बनाया जाएगा। अब देखते हैं ये तकरार कितनी बढ़ती जाती है। इस पे आप अपनी राय कमेंट करके लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।